तो अगर आप लोगों के साथ भी यह प्रॉब्लेम हो रहा है कि आपका जो गिल्ड का डॉक्ट पॉइंट है वह हरपते 18 सो कम्प्लिट नहीं हो रहा है जिस वज़े से आपको जो कस्टम रूम काड नहीं मिल रहा है आपका जो गिल्ड है वह धीरे धीरे डेट पर जा रहा है विकोज अगर आप लोगों को कस्टम रूम हरपते नहीं मिलेगा सो जाधा दर जो गिल्ड में चोटे वह गिल्ड चोड़ना शुरू कर देते हैं अगर आप लोगों के साथ भी यह प्रॉब्लेम हो रहा है आप लो पॉइंट है इजीली कम्प्लीट हो जाएगा और मैं आप लोगों को यह जो ट्रिक बताने वाला हो इसको अगर आप लोग ने यूज किया तो आपका होना स्कोर भी फरक नहीं परेगा मतलब आपका होना स्कोर को भी कोई खत्रा नहीं है तो यह ट्रिक को आप बीना डर के यूज कर सकते हो तो चलिए आजका वीडियो करते एक छोटे सी इंट्रो के बाद इस वीडियो में आप लोगों को पूरा एकसे एक्स्प्लेइन करोंगा कि कैसे यह ट्रिक काम करता है आप लोग को कैसे यह ट्रिक करना है सब कुछ मैं explain करने वाला हूँ तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहला तो मैं आप लोग को यह समझाता हूँ कि अगर आप लोग ने यह ट्रिक एक घंटे तक फॉलो किया तो आप लोग ने यह ट्रिक को सही से फॉलो किया तो आप लोग जो है एक मिनिट के अंदर 20 से 25 डॉक्टेक जमा कर पाओगे अगर आप लोग ने एक मिनिट के अंदर 20 डॉक्टेक भी कंप्लीट कर लिया तो इसका मतलब है कि आप लोग एक घंटे के अंदर 20 इंटू 60 मतलब आल्मोस्ट बारासो डॉक्टेक कंप्लीट कर लोगे अगर यह ट्रिक आप लोगों का अगर थोड़ा सभी उपर नीचे होता है मतलब मैच मेंगिंग में टाइम लगता है यह हो तो यह समझ के चलो कि आप लोग का जो है एक असा डॉक्टेक तो आप लोग कंप्लीट कर ही लोगे बहुत से प्लेइर अभी के टाइम पर आप लोगों का डॉक्टेक कंप्लीट नहीं होता है तो वह क्या करते मैच को स्टाइट करते हैं जोन में एलिमिनेट हो होके मैच को जल्दी से जल्दी खतम करने की कोशिश करते हैं उन लोग का अगर पूरा मेच खतम होता है सो उसमें मिनिमम जो है 5-6 मिनिट लग जाता है और 5-6 मिनिट ग्राइंट करने के बाद उन लोग को सिर्फ 5 या 10 डॉक्टेग मिलता है तो मैं आप लोग के ये ट्रिक अभी पूरा एक्स्प्लेन करता अब की सब्सक्राइन का अब करता है विसके लिए जाता है और अपका मोबाइल डेटा या फिर वाई-पाई-फाई जिससे यह विए फिर आप लोग को तर्ण ओन करदेना है जैसे आप लोग को सामौन अन जैसे यह अपना बैखना है यह आपको ब्लोग कर देना बेग्राउंड में देख सकते हो डेटा टार्ण आफ करने के बाद साथ साथ डेटा टार्ण आउन करो एंड उसके बाद आप लोगों को जाए श्टार्ट कर देना है और सेम प्रोसेस को आप लोगों को करते रहें बाट इस प्रोसेस को करने के लिए जादा से जादा 15 से लगता है एक मिनिट के अंदर आप लोग यह प्रोसेस चार से पाच बर तो दोड़ाई सकते हो एंड आप लोगों को यह जो बैक्डाउंड में एक मैच चलता रहते हैं उसका आप लोगों को पार्च डॉक्टेक मिले अच्छे से फॉलो किया तो आप लोगों को जो है गिल्ड में डॉक्टेक करने का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा अप लोग अकेले भी जाए अपना अट्रा सो डॉक्टेक कर लोगे अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को एक ला सेट कर दो क्योंकि मैं वह वीडियो भी जल से जल आने की कोशिश कर रहा हूं तो मिलते हैं एक दम बिल्कुल नए वीडियो के साथ तिल डेन टेक क्यार एंड टाड़